नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? eduशाला चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो वीडियो लेक्चर है इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं प्रगतिवाद। ये एक ही वीडियो के अंदर जो है कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हमारे चार टॉपिक बचते हैं, जिसमें से एक है आपका प्रयोगवाद, फिर आएगा कविता, नई कविता, समकालीन कविता। ये जो चारों टॉपिक है ये भी सिर्फ एक एक वीडियो लेक्चर के अंतर्गत जो है कंप्लीट हो जाएंगे। तो जो हमारा हिंदी साहित्य का है ना, जो हम एक तरीके से सेकंड वाले नोट्स पढ़ रहे थे, फर्स्ट वाले नोट्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ये हम सेकंड वाले नोट्स पढ़ रहे थे, ये भी कंप्लीट हो जाएंगे। और फिर हम थर्ड पे आएंगे जो कि कम समय लेगा और हमारा साहित्य कंप्लीट हो जाएगा। एक बार आपका साहित्य कंप्लीट हो जाएगा, सारे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, तो हम जो Paper 2 part 2 है, है ना, उस पे चलेंगे और उसको फटाक से ख़त्म करेंगे। Then हम Paper 2 part 1 पे चलेंगे, उसको ख़त्म करेंगे और एंड में जो है हम Paper 1 part 1 complete करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से करके हम चीज़ें ख़त्म करेंगे। तो आज का जो वीडियो लेक्चर है इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ इनको लाइक कीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. और आपके हिंदी साहित्य के जो भी दोस्त हैं, है ना, हिंदी साहित्य के दोस्त नहीं, आपके जो दोस्त हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य को एज अ optional लिया हुआ है, उनके साथ प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि फरवरी से हम लोग जो है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस शुरू करेंगे। तो उसमें अभी आ, मैंने जो फ़िलहाल एक मतलब ब्लूप्रिंट टाइप का सोचा है वो ये है कि हम आ, दो क्वेश्चंस को जो है पोस्ट किया करेंगे चैनल पे। आपके पास पूरा दिन होगा उसको लिखने का, क्योंकि हर किसी का पढ़ने का अपना शेड्यूल अलग होता है, तो आप अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग उनका आंसर लिखिए। देन जो है शाम को हम ग्रुप पे उसको आंसर्स को पोस्ट करेंगे, पीयर रिव्यू करेंगे एक दूसरे का। मेरे पास जितना टाइम होगा तो I will try कि मैं भी कुछ आंसर्स को रिव्यू करूँ, लेकिन पीयर रिव्यू करेंगे। एंड then जो है अगले दिन वीडियो के अंदर हम उस जो क्वेश्चंस जो हमने दिए थे उसका क्या एक मॉडल आंसर होना चाहिए, कैसे हमें वो लिखना चाहिए था, ये हम डिस्कस किया करेंगे। तो इस तरीके से अभी सोचा है, बाकी आप लोगों का जिस तरीके से भी रहेगा कि मैम कैसे करना है तो वैसे हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज का जो हमारा लेक्चर है इसको हम स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ने जा रहे हैं प्रगतिवाद। जब मैंने लास्ट वाला लेक्चर उत्तर छायावाद पढ़ाया था तो उसमें प्रगतिवाद का जो एक पृष्ठभूमि होती है इसको क्लियर कर दिया था। अ, थोड़ा सा हम रिपीट करते हैं। देखिए, पह-, सबसे पहली बात तो मैंने आपको बताया था कि जो प्रगतिवाद है वो मार्क्सवाद का ही क्या है, साहित्यिक संस्करण है। यानी कि जो लोग मार्क्सवादी विचारधारा को मानते हैं, फॉलो करते हैं, उन लोगों का ही एक तरीके से ये प्रगतिवाद निकल के आता है। तो इसका मतलब ये है, सबसे पहले हमें मार्क्सवाद जान लेना चाहिए ये क्या है। एक बार आपने मार्क्सवाद को समझ लिया तो जो प्रगतिवाद है ना उसको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ वीडियो लेक्चर सुनिए और आप आंसर लिख पाएंगे, इतना आसान हो जाएगा।
आपके जो नोट्स हैं दृष्टि संस्था से, उनमें मार्क्सवाद प्रगतिवाद चैप्टर के लास्ट में दिया हुआ है, लेकिन जब भी आप पढ़ेंगे तो पहले मार्क्सवाद पढ़िएगा, देन आप प्रगतिवाद पढ़िएगा, ताकि आपको चीज़ें थोड़ा क्लियर हो जाए। तो चलिए सबसे पहले हम क्या है, मार्क्सवाद को समझते हैं। ठीक है, जैसा कि मैंने बताया था, मार्क्सवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसका संबंध Karl Marx, Friedrich Engels, Lenin, Mao आदि विचारकों से है। ये जो मार्क्सवाद है इसके अंदर दो सिद्धांत मूल रूप से काम करते हैं। एक सिद्धांत का नाम है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, दूसरे का नाम है ऐतिहासिक भौतिकवाद। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद वहाँ पे आता है जहाँ पे हम इस जगत की, इस प्रकृति के नियमों की बात करते हैं कि ये जगत कैसे बना, ये प्रकृति में कैसे चीज़ें काम करती हैं। अगर हम इस तरह के जो प्रश्न हैं इनका उत्तर देते हैं तो मार्क्सवाद उसका समाधान करता है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद से। अगर हम मानव का जो भौतिकवादी इतिहास है, है ना, तो उस संपूर्ण इतिहास की जो व्याख्या है, मानव के संपूर्ण इतिहास की व्याख्या जो है वो मार्क्सवादी भौतिकवाद के द्वारा करते हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि ये जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है इसका क्या मतलब है। देखिए, मार्क्सवादी कहते हैं कि हर वस्तु के अंदर कुछ ना कुछ अंतर्विरोध होते हैं। जैसे आप समझिए, आपके अंदर हमेशा किसी भी एक फैसले के लिए दो विरोधी विचारधाराएं चलती ही रहती हैं। या अगर हम अपने आप को एज अ पर्सन भी असेस करें तो हम कुछ अंतर विरोधों से मिला के बने हुए हैं। कई बार हमें लगता है कि हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रोवर्ट हैं, कई बार हो जाता है कि नहीं हम तो इंट्रोवर्ट हैं, या फिर मतलब और भी बहुत सारे सेंसेस में। देखिए, हर मनुष्य कुछ ना कुछ अंतर्विरोधों से मिलके बना ही है। उसी सेंस में आप समझिए कि जो प्रकृति है वो भी कुछ अंतर्विरोधों से बनकर बनी हुई है। इसके कारण हर वस्तु के अंदर क्या होता है, एक पक्ष और एक विपक्ष, ये दो पक्ष होते हैं और इनके बीच हमेशा द्वंद्व की प्रक्रिया जो है चलती रहती है। जैसे पीटी दूं कि नहीं दूं, स्किप कर दूं, मेंस पढ़ूं कि optional करूं, या करंट अफेयर करने लग जाऊं, या फिर जैसे आजकल मेंस के पेपर आ रहे हैं क्या उनको सॉल्व करने लग जाऊं, अपना जो पढ़ना है उसको छोड़ के कुछ नई चीज़ें। तो आ, हमारे अंदर क्या है, एक द्वंद्व जो है पक्ष विपक्ष का चलता ही रहता है। इसी तरीके से प्रकृति की हर वस्तु के अंदर पक्ष और विपक्ष का द्वंद्व चलता ही रहता है। इन दोनों के संघर्ष के बाद एक नई स्थिति उभर कर आती है जिसको कहते हैं समपक्ष। जैसे कि आप किसी एक फैसले पर पहुंच गए कि अच्छा ठीक है, मैं जरा अभी ये जो क्वेश्चन आए हैं इनकी आंसर राइटिंग करके देख लेता हूँ, क्योंकि मैंने पहले सब पढ़ लिया है, मेरा सिलेबस तैयार है, तो देखता हूँ कि मेरे पढ़े हुए से मुझसे पेपर सॉल्व हो रहे हैं कि नहीं।
है ना। फिर आपने जो है पेपर सॉल्व करना शुरू किया, लेकिन मान लीजिए तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन या एक पेपर, दो पेपर सॉल्व करने के बाद फिर से आपको लगने लगा कि नहीं यार मेरा तो अपना डेली शेड्यूल था, मेरे अपने टारगेट्स थे, मुझे तो अभी optional कवर करने की ज़रूरत है, अभी फिर प्रीलिम्स का समय आने वाला है पढ़ने का, तो फिर से आपके अंदर क्या है, फिर से द्वंद्व चलने लग गया। मतलब जो आपके अंदर समपक्ष बना था ये फिर से क्या है, एक पक्ष बन गया और इस पक्ष की प्रतिक्रिया में एक विपक्ष आ गया। तो पूरा लब्बो लुबाब ये हुआ बात का कि मार्क्सवाद ये कहता है प्रकृति के अंदर या प्रकृति की हर वस्तु के अंदर पक्ष और विपक्ष होते हैं, इन दोनों के बीच अंतर्द्वंद चलता रहता है। इसी अंतर्द्वंद के परिणाम स्वरूप एक समपक्ष निकल के सामने आता है, लेकिन कुछ समय बाद ये समपक्ष फिर से पक्ष बन जाता है और उसकी प्रतिक्रिया में फिर से एक और विपक्ष आ जाता है, और इस प्रकार से ये एक निरंतर चलने वाली क्रिया है। ये आपके पेपर में कहीं काम नहीं आएगी, आपको जस्ट क्योंकि मार्क्सवाद समझना है तो इसको समझ लीजिए। ये जीएस में आप पढ़ेंगे थोड़ा डिटेल में, optional में आप बस समझ लीजिए कि ये एक प्रक्रिया होती है, ऐसा मार्क्सवादी मानते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है जो थोड़ा सा आपको समझना है कि ये कहते हैं जो मानव का इतिहास है, है ना, उसकी व्याख्या ये लोग करते हैं किसके आधार पे, ऐतिहासिक भौतिकवाद के आधार पर। ठीक है, ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या कहता है, ये कहते हैं कि जो समाज है ना, उसकी जो बुनियादी संरचना है उसकी व्याख्या आप उत्पादन प्रणाली के आधार पर ही कर सकते हैं। जैसे ये लोग क्या करते हैं, आदि मानव से शुरू करते हैं, क्योंकि उस टाइम की उत्पादन प्रणाली तो कुछ थी नहीं, है ना, पूरा एक तरीके से कैसा जीवन जी रहे थे वो लोग, घूमने फिरने वाला, इधर से कुछ कंद मूल लेके खा लिए, वहाँ कोई शिकार कर लिया, वो खा लिया, ठीक है। उसके बाद फिर जो है ये दूसरी प्रक्रिया आती है, फिर तीसरी आती है, फिर चौथी आती है, फिर जैसे आधुनिक समय अब आ चुका है तो आधुनिक समय में तो उत्पादन प्रणाली अपने चरम पे काम कर रही है, है ना, एक पूरी बड़ी अर्थव्यवस्था स्टैब्लिश हो चुकी है। तो मार्क्स कहता है ये जो उत्पादन के साधन है, इनके जो आधार पे आप किसी भी समाज को एक तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे आज के समाज में दो तरह के वर्ग देखने को मिलते हैं। एक वर्ग वो है जिसने उत्पादन प्रणाली पे मालिकाना हक स्थापित कर लिया है, उन लोगों को मार्क्स कहता है हैव्स। दूसरा वर्ग वो है जो सारा का सारा उत्पादन का काम कर रहा है, जिसका श्रम लग रहा है, जो दिन रात मेहनत करके जो है प्रोडक्शन का काम कर रहा है, लेकिन क्योंकि उसका मालिकाना हक नहीं है, ठीक है, तो उसको उस प्रोडक्शन का कोई लाभ नहीं मिल पा रहा, उसको मार्क्सवाद कहता है हैव्स नॉट. ठीक है, तो ये दो वर्ग जो है मार्क्स बताता है।
और मार्क्स कहता है कि अभी तक की जो मानव इतिहास की पूरी व्याख्या है ये इसी प्रोडक्शन की जो एक तरीके से प्रणाली है, सिस्टम है, इसी के आधार पे जो है इसकी व्याख्या की जा सकती है। सीधी सी बात यह है कि किसी भी समाज में सबसे पहले आप उत्पादन प्रणाली को देखिए, ये देखिए कि उस पर किस प्रकार का मालिकाना हक है और उसी के आधार पर से सभी संरचनाएं जैसे राजनीति, संस्कृति, कला, साहित्य, इनको आप समझ सकते हैं, क्योंकि ये सब क्या है, बुनियादी संरचना के ऊपर विकसित होने वाली संरचनाएं हैं। सबसे पहले आपको उस समाज का जो प्रोडक्शन है उसको देखना होगा, ठीक है। तो इसका मतलब सिंपल सी बात होगी कि साहित्य करना है ना, रचना करना, ये भी कोई ऐसे मौलिक काम नहीं है, कोई स्वतंत्र संरचना नहीं है। मार्क्स के हिसाब से या मार्क्सवादी विचारधारा के हिसाब से ये भी एक उप उत्पाद यानी कि बाय प्रोडक्ट है उसका, जै, जैसी सारी उत्पादन प्रणालियाँ काम कर रही है। इसी से एक दूसरी बात निकल के आती है कि जो मनुष्य है वो भी खुद से कुछ नहीं बन गया है, उसके आसपास जैसी अर्थव्यवस्था काम कर रही है उस अर्थव्यवस्था से निर्धारण होता है कि वो कैसा मनुष्य है, क्या उसके अंदर गुण अवगुण होंगे, कैसा वो इंसान बनेगा। इसीलिए मार्क्स कहता है कि जब तक आप उत्पादन प्रणालियों को नहीं बदलेंगे, अर्थव्यवस्था को नहीं बदलेंगे, तब तक आप किसी भी व्यक्ति का केवल हृदय परिवर्तन करके जो है उसका मन नहीं बदल सकते। क्यों? क्योंकि आपने हृदय परिवर्तन करने की चाहे ऊपरी कितनी भी कोशिश की हो, लेकिन अर्थव्यवस्था जब तक वैसी ही रहेगी, है ना, तब तक मनुष्य बदल नहीं सकता। फॉर एग्जाम्पल, जिन लोगों का फैक्ट्रीज पे, है ना, प्रोडक्शंस पे मालिकाना हक है, पूंजीपति जो वर्ग है, वो शोषण ही करेगा क्योंकि उसका यही काम है। जो मजदूर लोग हैं, क्योंकि उनका मालिकाना हक नहीं है, वो बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन जो अधिशेष उत्पन्न होता है उस पर उस सारे प्रॉफिट को पूंजीपति ले जाता है, तो मजदूर लोगों का हमेशा शोषण ही होगा। अगर आप पूंजीपतियों को ये कहो कि नहीं भाई मजदूरों के लिए थोड़ा अच्छा कर लो, तो वो लोग नहीं करेंगे क्योंकि उनको मैक्सिमम प्रॉफिट हड़पना है। तो जब तक आप ये प्रॉफिट वाला जो पूरा का पूरा खेल है इसको नहीं बदलेंगे, तब तक आप किसी इंसान को नहीं बदल सकते। मोटे तौर पे एक देशी भाषा में मार्क्सवाद को आप इस तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसी से देखिए मार्क्सवाद का ये हमने समझा कि उत्पादन के संबंधों की अगर बात की जाए तो उत्पादन की शक्तियों के साथ अलग-अलग मनुष्यों का क्या संबंध है ये आपको समझना पड़ेगा। तो मार्क्स कहता है कुछ लोग उत्पादन के साधनों का मालिक बन जाते हैं और बिना श्रम किए लाभ कमाते हैं, जबकि जो मेजोरिटी ऑफ द पीपल है वो उन उत्पादन के साधनों पे क्या करता है, श्रम करता है, मेहनत करता है, है ना, सॉरी ये वाली मात्रा लगेगी, ठीक है।
किंतु उसे क्या है, सीमित आय में ही गुजारा करना पड़ता है। इसी वजह से समाज के दो वर्ग बनते हैं, एक शोषक है ना, एक बनता, मेरा पेन नहीं काम कर रहा है, हाँ, एक बनता है शोषक और दूसरा वर्ग बनता है शोषित, ठीक है। ये तो आपको बात समझ में आ गई कि उत्पादन की प्रणालियां, उनके आधार पे मनुष्यों का कैसा संबंध है, उससे हैव्स और हैव्स नॉट, ये दो वर्ग निकल के आए। अब मार्क्स कहता है कि इस शोषित वर्ग की समस्याओं का एकमात्र समाधान है, ओनली वर्ड ये लोग यूज करते हैं कि जो सारे के सारे मजदूर हैं, जो शोषित वर्ग है, है ना, वो क्या है, संगठित होके हिंसक क्रांति करे, ठीक है। लेकिन वो लोग हिंसक क्रांति करें, इसके लिए उनके अंदर क्या है, चेतना पैदा करना ज़रूरी है। भाई उनको कोई बताए तो कि आप सारे मजदूर लोग, चाहे भारत के हों, चाहे चाइना के हों, चाहे अमेरिका के हों, सब के सब लोग एक ही हो। और ये जो पूंजीपति हैं, चाहे भारत के हैं चाहे कहीं और के हैं, ये आपके दुश्मन हैं और आपको क्रांति करनी होगी अपनी स्थिति को बदलने के लिए। तो इसीलिए इस चेतना को उत्पन्न करने का जो काम है वो मार्क्सवाद ने पढ़े लिखे लोगों को दे दिया है, ठीक है। तो यहीं से क्या निकल के आता है कि जो साहित्य है उसका उद्देश्य है, साहित्य निरुद्देश्य नहीं है। क्या उद्देश्य है कि जो समाज का वंचित वर्ग है उसको आप एक चेतना दीजिए, उसको समझाइए कि उसका शोषण हो रहा है और किस तरीके से पूंजीपति सारा प्रॉफिट ले जाता है, जबकि मेहनत तो आप कर रहे हो, है ना। तो उसको क्रांति के लिए आपको प्रेरित करता है, ये साहित्य का काम है। तीसरी बात क्या आती है कि मार्क्स कहता है कि जो धर्म है या राष्ट्र है, इनका वो विरोध करता है। मार्क्स कहता है कि धर्म एक अफीम के समान है, यानी कि नशे के समान है। क्यों? क्योंकि ये मनुष्य को यथास्थितिवादी होना सिखाता है। ये सि-, क्या सिखाता है कि यार भगवान ने हमें ऐसा ही बनाया है, हमारे पिछले जन्मों के कर्म थे कि हम गरीब समाज में पैदा हुए, या फिर, अ, पर्टिकुलर जाति के लोगों का तो जन्म ही वो पर्टिकुलर जाति के लोगों की सेवा करने के लिए हुआ है, है ना। तो इस तरह की बातें धर्म सिखाता है। तो धर्म को मार्क्स कहता है ये एक अफीम के समान है जो शोषितों को एक नशे की हालत में रखता है ताकि वो लोग क्रांति ना कर सके। सेम बात राष्ट्र की है। राष्ट्र कहता है कि जो, सॉरी, मार्क्स कहते हैं कि जो राष्ट्रवादी विचारधारा ये बड़ी सीमित है, क्योंकि ये आपको ये सिखाती है कि पूंजीपति नहीं, वो दूसरा राष्ट्र आपका दुश्मन है, है ना। आपको जो ये एक्चुअली सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं किस वजह से हो रही है? पाकिस्तान की वजह से हो रही है। क्यों ये गरीबी, भुखमरी और ये सब बीमारियां और आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है, चाइना की वजह से नहीं हो पा रहा है। कभी भी ये नहीं निकल के आएगा कि मजदूरों का जो शोषण हो रहा है वो उनकी वजह से हो रहा है। जो मल्टीनेशनल कंपनीज में बैठे हुए लोग हैं वो सारे प्रॉफिट को बटोर के ले जाते हैं और ऐसा नहीं करते कि उस प्रॉफिट का एक थोड़ा सा हिस्सा मजदूरों के वेज को बढ़ाने में दे दें, है ना। ऐसा नहीं कि न्यूनतम मजदूरी भी जो है ए-, एक तरीके से मिल नहीं पाती है मजदूरों को, तो उस तरफ ध्यान नहीं दिया जाए।
इसीलिए राष्ट्रवाद की संकीर्ण विचारधारा जो है उसका भी मार्क्स जो है विरोध करता है, क्योंकि वो आपको एक सीमित भौगोलिक दायरे में बांध देता है और इसकी वजह से एक देश के मजदूर दूसरे देशों के मजदूरों के साथ संगठित होकर क्या नहीं कर पाते, क्रांति नहीं कर पाते। इसी प्रकार मार्क्स क्या है, विवाह और जो परिवार जैसी संस्थाएं हैं इनका भी विरोध करता है, क्योंकि मार्क्स कहता है कि विवाह और परिवार ये संस्थाएं ऐसी हैं जो निजी संपत्ति की सुरक्षा के लिए विकसित हुई थी। एक थ्योरी मैंने पढ़ी थी कि जब ये विवाह परिवार जैसी संस्थाएं विकसित नहीं हुई थी तो शुरू में क्या है, मनुष्य खाना बदोश जीवन जीता था, जहाँ से जो मिला खा लिया। धीरे धीरे गुफा होने लगी, उसके बाद उसने क्या किया, आग जलाना सीख लिया, फिर खेती करना सीख लिया। तो अब क्या है, मनुष्य के पास ना एक प्रॉपर्टी होने लगी, उसकी अपनी गुफा नामक घर है, उसका अपना एक छोटा सा खेत है, अनाज के छोटे छोटे मटके भर के रखे हुए हैं। धीरे धीरे ये होना शुरू हो गया कि मेरी ये संपत्ति है, तो वो जो अधिकार की भावना है वो आने लगी। तो अब मनुष्य हमेशा ये चाहता है कि मेरे बाद मेरी संपत्ति पूरा समाज ऐसे लूट ना ले, <laughs> है ना, ये मेरे ही ऐसे बच्चों को या मेरे ही ऐसे मुझसे जुड़े हुए लोगों को मिलनी चाहिए। तो इसी के लिए विवाह नाम की एक संस्था विकसित हुई, जिसके तहत ये एक गारंटी होने लगी कि भाई जो संतान है वो इस विवाह का ही एक तरीके से प्रोडक्ट है और मेरे बाद मेरी संपत्ति का मालिक मेरी संतान होगी। तो ये भी थ्योरी एक सेंस तो रखती ही है। तो यही थ्योरी को आधार रख के मार्क्सवाद कहता है कि जो विवाह है और जो परिवार है, स्पष्ट रूप से यहाँ पे नारी जो है वो शोषित वर्ग है और पुरुष जो है वो शोषक वर्ग है। तो इसीलिए इन संस्थाओं का भी निषेध मार्क्स करता है। इसके बाद अगली बात वो ये बोलता है कि देखिए जो पूंजीवाद है वो मानव इतिहास की एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ औद्योगिक उत्पादन बहुत ज़्यादा एक तरीके से प्रचुरता में हो रहा है, है ना, और इसकी वजह से मनुष्य की लगभग जितने भी भौतिक ज़रूरतें हैं वो पूरा होने की संभावना है। लेकिन इन सारे उत्पादनों का जो लाभ है उस पर कब्जा किसका है, पूंजीपति वर्ग का है। इसलिए जो सर्वहारा वर्ग है उसको तो जीने लायक स्थितियां भी उपलब्ध नहीं हो पाती। इसीलिए क्या करना होगा, जो सर्वहारा वर्ग है उसको क्रांति करके दुनिया भर के मजदूरों को संगठित होके पूंजीवाद को नष्ट करना होगा। और यहाँ कैसे होगा, कोई बीच का रास्ता नहीं, कोई हृदय परिवर्तन नहीं, कोई बातचीत नहीं, सीधे क्रांति से। वो भी कैसी क्रांति, खूनी क्रांति, सारे पूंजीपतियों को मार दो, है ना। यही थोड़ा सा एक्सट्रीम हो जाता है ये। अब देखिए ये कहते हैं हिंसक क्रांति के बाद एक अवस्था आएगी जिसका नाम होगा समाजवाद। समाजवाद में क्या होगा, जो सर्वहारा वर्ग है, जो मजदूर लोग हैं, ये लोग तानाशाह बन जाएंगे और यहाँ पे जो है समाज में एक तरीके से जितना आप काम कर रहे हैं उतना आपको जो है उसके बदले में पैसा मिलेगा या जो भी चीज़ें मिलेंगी, आपकी ज़रूरतों को कम्युनिटी के लेवल पे, पूरे समाज के लेवल पे पूरा किया जाएगा। कम्युनिटी के बेस पे ही आपको काम करना होगा। और सर्वहारा की तानाशाही के नाम से जो है ये समाजवाद काम करेगा। और ये समाजवाद भी कोई ऐसा नहीं है कि कोई फाइनल गोल है, ये एक संक्रमण की अवस्था है, ठीक है। जब लोग समाजवाद के अनुसार ढल जाएंगे तो जो तानाशाही थी वो भी खत्म हो जाएगी और समाजवाद के बाद एक फाइनल अवस्था आएगी जिसका नाम होगा साम्यवाद, ठीक है। साम्यवाद के अंदर कोई मालिक नहीं होगा, कोई मजदूर नहीं होगा, कोई सरकार नहीं होगी, कोई देश, धर्म, मंदिर, विवाह कुछ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे परिवार, शादी, धर्म, राज्य, शोषण, अलगाववाद कुछ नहीं होगा। हर किसी को अपनी क्षमता और रुचियों के अनुसार काम करना होगा और उसको उसकी आवश्यकता के अनुसार क्या है, उपलब्धि दे दी जाएगी। तो ये है मार्क्सवाद का एक मोटा-मोटा परिचय जिसको आपको ध्यान रखना है। इसमें से सबसे बड़ी जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये रखनी है कि मार्क्सवाद मानता है कि जो एक तरीके से प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन के साधनों पे जिसका मालिकाना हक होता है या प्रोडक्शन के साधनों के अनुसार पता चलता है कि आपके समाज की बुनियादी संरचना कैसी है। और जब तक आप मनुष्य के आसपास की अर्थव्यवस्था, प्रोडक्शन के जो साधन हैं उनका अधिकार आप नहीं बदल देंगे तब तक आप जो है स्थिति में सुधार नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आपके संविधान में जो है कुछ डी पी एस पीज इस तरीके से रखे गए थे कि गवर्नमेंट क्या करेगी। आपका आर्टिकल नंबर 39 सी और 39 बी क्या कहता है कि जो प्रोडक्शन के साधन होंगे सरकार इस तरीके से उनका डिस्ट्रीब्यूशन करेगी कि समाज के सभी लोगों को उनका हक मिले। दूसरी बात क्या कही जाती है कि संपत्ति का बंटवारा कुछ इस तरीके से होगा कि सभी के बीच उसका समवितरण हो सके। इस तरह की बातें की गई हैं, है ना। पुरुष और महिला के बीच वेज का अंतर नहीं होगा। आपके D P S P, constitution, polity ये सब आपने पढ़ी रखा होगा। तो ये तो आपने पढ़ लिया मार्क्सवाद, मोटा मोटा परिचय। अब हम आ जाते हैं जो हमारा आज का एक्चुअल टॉपिक है वो है प्रगतिवाद। मैंने आपको बताया था कि 1936 से लेके 1943 तक हिंदी साहित्य में जिस कविता का एक आंदोलन चला वो कविता प्रगतिवाद के नाम से विख्यात हुई। और इसकी शुरुआत 1936 इसलिए मानी जाती है क्योंकि इस टाइम पे क्या हुई थी, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई थी। लखनऊ में प्रेमचंद ने इसकी अध्यक्षता की थी, पहला सम्मेलन हुआ था। शुरू में ये लोग कैसे थे, उदार थे, लेकिन धीरे-धीरे जो लोग आ, को पता चला कि जो लोग मार्क्सवादी विचारधारा नहीं रखते हैं ये लोग उनको एक तरीके से प्रगतिशील नहीं मानते हैं, तो उन लोगों ने कहा कि भाई प्रगतिशीलता और प्रगतिवाद ये दो अलग-अलग धारणाएं हैं और हम प्रगतिवादी नहीं हैं। इसका कहने का मतलब हुआ जो भी लोग समाज के रूढ़िवादी ढांचों का विरोध करते हैं, जो रेडिकल कुछ शक्तियाँ होती हैं समाज में उनका विरोध करते हैं, जो अच्छे के लिए समाज को बदलना चाहते हैं, वो हर कोई लोग प्रगतिशील है, है ना। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो मार्क्सवाद का समर्थन करता हो। तो लेकिन जो प्रगतिवादी लोग हैं वो ये कहते हैं कि जो भी लोग मार्क्सवाद के अलावा किसी भी विचारधारा का समर्थन करते हैं वो कहीं ना कहीं समाज के शोषण में जो है हामी अपनी देते हैं, ठीक है। इसीलिए जो मार्क्सवाद को मानता है केवल वही प्रगतिवादी है और प्रगतिवादी प्रगतिशील में कोई अंतर है नहीं, ठीक है। इसीलिए ये लोग थोड़ा सा एक रिजिड बन जाते हैं और हम आगे देखेंगे कि किस तरह कुछ लोगों ने इन दोनों शब्दों में अंतर किया है और किस तरह डॉक्टर नामवर सिंह कहते हैं कि इन दोनों शब्दों में अंतर करना बाल की खाल निकालने के समान है, ठीक है। अभी आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि जो प्रगतिवाद है उसका आशय कवियों के उस आंदोलन से है जो मार्क्सवादी विचारधारा के आधार पर अपनी कविता की विषय वस्तु या रचना की प्रक्रिया निर्धारित करते हैं। और ऐसे कवियों में कौन है? केदारनाथ अग्रवाल है, त्रिलोचन है, गजानन माधव, मुक्तिबोध, केदारनाथ सिंह, नागार्जुन, रामविलास शर्मा। दिनकर भी काफी हद तक प्रगतिवादी धारा में शामिल होते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि दिनकर का व्यक्तित्व ऐसा था जो किसी एक विचारधारा के अंदर सम्मिलित नहीं होता है। अब देखिए क्या पृष्ठभूमियाँ और परिस्थितियाँ थी, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ लिया था। 1930 में स्वाधीनता संग्राम, गांधी जी के अलावा भी अन्य विचारधाराएं प्रभावित हो रही हैं, उसमें से एक समाजवाद था, है ना, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, ये सब इस चीज़ के एक तरीके से समर्थक बन के आ रहे हैं। फिर क्रांतिकारी आंदोलन का दूसरा चरण चला जिसमें चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह तो कह रहे हैं कि हम लोग समाजवाद का जो है पक्ष लेते हैं। 1917 में सोवियत क्रांति हुई, तो ये सारी चीज़ें जो है बैकग्राउंड में चल रही थी, हम इनको पढ़ चुके हैं। अब देखिए, याद कीजिए कि प्रगतिवाद शुरू करने से पहले हमने क्या पढ़ा था? उत्तर छायावाद। उत्तर छायावाद से पहले हमने क्या पढ़ा था? छायावाद। तो अब एक प्रश्न बनता है कि क्या प्रगतिवाद छायावाद के विरोधी एक प्रवृत्ति चली या फिर छायावाद का ही रूपांतरण आगे चल के प्रगतिवाद में हो गया? इसको हम समझते हैं। देखिए, छायावाद के जो कवि थे उनको 1930 के दशक में ये समझ में आ गया था कि भाई रोमानियत का युग अब हो गया है समाप्त। अब दरअसल हिंदी कविता का स्वाभाविक विकास किसानों, मजदूरों और वंचित वर्गों के साथ जुड़ने में ही है, ठीक है। छायावादी कवियों पे जब ये विचारधारा प्रभाव डाल रही थी तो आप देखेंगे कि 1936 के आसपास की कविताओं में इसका साफ असर देखने को मिलता है। जैसे कि हमने उत्तर छायावाद में पढ़ा कि कुछ राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना से युक्त कविताएं भी लिखी जा रही थी। इसके अलावा हमने देखा कि जो ग्राम्या, युगवाणी, इस तरह के कविता संग्रह भी छायावाद में लिखे गए, ठीक है।
जैसे युगवाणी में क्या लिखा गया, देख रहा हूँ आज विश्व को मैं ग्रामीण नयन से, सोच रहा हूँ जग, जटिल जगत पर जीवन पर जनमन से, ठीक है। या फिर ग्राम्या में क्या लिखा, तुम वहन कर सको जनमन में मेरे विचार, वाणी मेरी चाहिए तुम्हें क्या अलंकार, ठीक है। तो यानी कि छायावादी कवियों को खुद ही समझ में आ गया था कि भाई अब पेड़ फूल पत्तियों के दिन गए, अब बेसिकली किसान, गांव, मजदूर, जिन जैसे प्रकृति को छायावादी कवि भदेश मानते थे, बदसूरत मानते थे, बदसूरत वर्ड ठीक नहीं है लेकिन भदेश मानते थे, ठीक है, ऐसी जो है एक प्रकृति को लेके बात करने की आवश्यकता है। जो रोमानी कविता है उसके दिन हम लद गए हैं। तो हम देखते हैं कि जो पंत जी हैं, जिनको छायावाद का सबसे सुकुमार कवि कहा जाता था, वो भी अब समाजवाद से प्रेरित नजर आते हैं। उनकी भिक्षुक जैसी जो कविताएं हैं वहाँ पे गरीबों के प्रति करुणा का भाव दिखाई देता है। ऐसे ही वह तोड़ती पत्थर में करुणा के साथ साथ आक्रामक तेवर भी नजर आने लगते हैं, है ना। और बादल राग की इन पंक्तियों में देख के तो लगता ही है कि वो क्रांति की ही जैसे घोषणा कर रहे हैं। क्या कहते हैं, जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर, ए विप्लव के वीर, है ना। उसके बाद जयशंकर प्रसाद पे भी जो एक तरीके से समाजवाद का प्रभाव था वो कम था, लेकिन अनुपस्थित नहीं था, है ना। और कामायनी में तो आचार्य शुक्ल ने स्वयं कहा है कि वर्ग संघर्ष की एक दबी हुई सी अनगूंज सुनाई पड़ती है। जैसे दो लाइनें हैं, विषमता की पीड़ा से व्यस्त हो रहा स्पंदित विश्व महान, और दूसरी लाइन क्या है, वर्गों की खाई बन फैली कभी नहीं जो जुड़ने की, ठीक है। इसके अलावा देखिए पंत जी हो गए हैं, उसके बाद निराला देखिए समाजवाद से सीधे सीधे प्रेरित नजर आते हैं, है ना। तो निराला और पंत के तो हमने एग्जाम्पल सामने ही देख लिए हैं। उसके बाद हमने देखा कि जो जयप्रकाश नारायण है उन पे भी किसी हद तक प्रभाव था, है ना। शुक्ल जी ने भी इसका तो एग्जाम्पल दिए हैं। अब चौथी जो प्रसिद्ध छायावादी कवयित्री हैं वो थी महादेवी। तो समाजवादी चेतना सामने से तो देखने पे नजर नहीं आती, लेकिन लिखना तो है। तो आप क्या लिख सकते हैं कि प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं दिखता है, लेकिन जगत के जब वो एक एक प्राणी के कल्याण की बात करती हैं तो ये माना जाता है कि वो समाजवाद के जो बुनियादी मूल्य हैं उससे सहमत थी, है ना। तो ये वाली बात। उसके बाद देखिए इस सारे एग्जाम्पल्स को देख के एक बात क्लियर हो जाती है कि जो प्रगतिवाद है वो छायावाद के विरोध में पैदा हुआ आंदोलन नहीं था, बल्कि छायावाद एक विकसनशील आंदोलन था जो अपने शुरुआती चरणों में अगर रोमानी तेवर धारण करता था तो अंतिम चरण तक आते आते जो समाज के वंचित वर्ग थे उनकी चिंताओं से जुड़ने लगा था। इसीलिए हम कह सकते हैं कि प्रगतिवाद छायावाद के अंतिम दौर की कविताओं का सहज और स्वाभाविक विकास है।
लेकिन इसके बावजूद अगर आपको विरोध देखना है तो जो छायावाद की शुरुआती कविताएं हैं उनसे आप विरोध दिखा सकते हैं, ठीक है। तो अगर कभी भी ये प्रश्न आ जाए कि छायावाद के विरोध में प्रगतिवाद एक आंदोलन के रूप में सामने आया, या फिर ये आ जाए कि छायावाद का ही एक स्वाभाविक सहज विकास प्रगतिवाद में हो गया, तो दोनों ही बातों का आप आंसर लिख पाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट वही वाली बात कि प्रगतिशील और प्रगतिवादियों में एक अंतर क्या है। देखिए, प्रगतिवाद के संदर्भ में जो वैचारिक समस्या है वो इस बात को लेके है कि भाई प्रगतिशील और प्रगतिवाद इन शब्दों में अंतर क्या है। तो जो प्रगतिवादी हैं, है ना, वो लोग तो स्पष्ट कहते हैं कि भाई इन दोनों में कोई तात्विक अंतर है नहीं। अगर समाज की जड़ताओं को और रेडिकल पावर को सम-, पहचानने का कार्य है तो वो तो प्रगतिवादी दृष्टि से ही हो सकता है, जो कि मार्क्सवाद बताता है हैव्स और हैव्स नॉट, ठीक है। उनका मानना ये है कि जो अन्य विचारधारा या दृष्टिकोण है, फिर या तो वो यथास्थितिवाद को ही किसी न किसी रूप में बनाए रखने की बात करती हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ मार्क्सवाद ही कहता है कि हिंसक क्रांति करो और उन सबको मार गिराओ और फिर ये ले आओ, बाकी सारी विचारधाराएं तो कहीं ना कहीं थोड़ा शांति की बात करती हैं। तो मार्क्सवाद क्योंकि थोड़ा सा क्या है ना, एक चश्मा लगा लेते हैं ये लोग और उसी से फिर सारी दुनिया देखते हैं। तो इनकी नज़र में या तो आप एकदम मार्क्सवाद की एक एक बात से समर्थन करते हो तब तो ठीक है, अगर आपने ज़रा सा भी इधर उधर बोला तो फिर इन लोगों की नज़र में आप पूंजीपति, ये पूंजीपति है, ऐसे हो जाता है। तो ये लोग कहते हैं कि अगर आप मार्क्सवाद का समर्थन नहीं कर रहे तो फिर किसी ना किसी रूप में आप यथास्थिति को बनाए रखना चाहते हो, और जो यथास्थिति को बनाए रखना चाहता है वो प्रगतिशील नहीं बल्कि प्रगति विरोधी है। और इसीलिए नामवर सिंह ने स्पष्ट कहा है कि इन दोनों शब्दों में अंतर करना बाल की खाल निकालने के समान है। ये तो जो धारणा है प्रगतिवादियों की है, लेकिन वो विचारक जो प्रगतिवाद में आस्था नहीं रखते और जिनके विचार विपरीत हैं, वो ये कहते हैं कि ना तो प्रगतिवाद या उसका जो दार्शनिक स्रोत है मार्क्सवाद, उसको अनिवार्यतः स्वीकार करना ही प्रगतिशील होने के लिए ज़रूरी नहीं है और ना ही एकमात्र अभिव्यक्ति है। ये लोग एग्जाम्पल देते हैं कि मार्क्स के पहले भी जो बहुत सारे विचारक हुए, जैसे कबीर, घनानंद, है ना, इन लोगों को भी तो प्रगतिशील कहा जा सकता है ना, लेकिन प्रगतिवादी नहीं थे। क्यों? मार्क्सवाद को तो नहीं मानते थे, क्योंकि मार्क्सवाद के तो पहले आ चुके हैं ये लोग। साथ में कुछ ऐसे भी चिंतक हैं जो मार्क्सवाद के टाइम पे हुए या उसके बाद हुए, लेकिन फिर भी वो उससे अपनी वैचारिक असहमति रखते हैं, जैसे स्वामी विवेकानंद, गांधी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, विनोबा भावे, है ना, ये लोग भी तो प्रगतिशील हैं। आप ये तो नहीं कह सकते कि ये लोग यथास्थिति बनाए रखना चाहते हैं, लेकिन फिर भी ये लोग मार्क्सवाद को तो नहीं मानते। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लोग प्रगतिवादी नहीं है लेकिन प्रगतिशील हैं, ठीक है, क्योंकि हर कोई अपने अपने तरीके से जो है, जो समाज के एक तरीके से रिजिड शक्तियाँ हैं, रूढ़िवादी शक्तियाँ, उनका विरोध अपने अपने तरीके से करता ही है, ठीक है। तो इसीलिए उदाहरण के रूप में जो एम एन रॉय थे, है ना, वो तो एक प्रसिद्ध मार्क्सवादी विचारक थे। उन्होंने 1940 में एक लंबे समय तक मार्क्सवाद का साथ देने के बाद इस विचारधारा को त्याग दिया और कहा कि ये विचारधारा मनुष्य की प्रगति में उतनी सहायक नहीं है जितनी इससे अपेक्षा थी, ठीक है। और इसी तरह के सवाल बाद में अज्ञेय ने, निर्मल वर्मा ने, जो दलित विमर्श वाले लोग हैं, जो स्त्री विमर्श वाले लोग हैं, उन लोगों ने भी उठाए हैं। तो कुल मिलाकर हमें क्या समझ में आता है, ये समझ में आता है कि जो प्रगतिशीलता है वो एक ज़्यादा व्यापक दृष्टिकोण है, क्योंकि वो किसी निश्चित समय, किसी स्थान या किसी एक विचारधारा तक सीमित नहीं है। जबकि प्रगतिवाद क्या है, एक विशेष दृष्टिकोण है जो एक निश्चित समय या स्थान से संदर्भित है, ठीक है। तो सामान्यतः आप ये मान सकते हैं कि ये अगर प्रगतिवाद है तो ये क्या है, ये आपकी प्रगतिशीलता है, ये एक ज़्यादा व्यापक विचारधारा है। क्यों? क्योंकि कुछ बिंदुओं पे जो प्रगतिवाद है वो एक जड़ हो जाता है, है ना, और खुद ही फिर क्या है, प्रगतिशीलता का विरोध है। कोई भी विचारधारा जब जड़ हो जाएगी ना, जब वो अपने अंदर परिवर्तन को स्वीकार करना बंद कर देगी, तो कितनी भी आधुनिक क्यों ना हो, एक समय के बाद जड़ हो जाती है। तो मेरे हिसाब से मैं आपको समझाने में सफल रही होंगी कि क्या इन दोनों का अंतर है और दोनों लोग क्या-क्या इस बारे में बोलते हैं। अगर क्वेश्चन आ गया तो आप आराम से अपनी बात को सामने रख पाएंगे, ठीक है। अब देखिए प्रगतिवाद का फिर साहित्यिक दृष्टिकोण क्या है, ये भी हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि भाई जो प्रगतिवाद है, पहली बात वो मार्क्सवाद का साहित्यिक संस्करण है। मार्क्सवाद आप समझ चुके तो आराम से लिख सकते हैं कि साहित्य कोई स्वायत्त या स्वतंत्र संरचना नहीं है, समाज की जो उत्पादन प्रणालियां हैं उसका एक बाय प्रोडक्ट है, है ना, यानी कि साहित्य का स्वरूप उससे तय होगा जैसी अर्थव्यवस्था है। फिर साहित्य निरुद्देश्य नहीं होता, स्वउद्देश्य होता है, क्योंकि शोषकों को जागरूक बनाना ही इसका उद्देश्य है। फिर साहित्य में जो मुख्य महत्व है वो वस्तु कंटेंट का नहीं, कंटेंट का होता है, ना कि शिल्प का होता है, क्योंकि आपको अपनी बात जो कहनी है उस बात का महत्व है, वो बात आपने कैसे कही है इस चीज़ का महत्व नहीं है। फिर उसके बाद हमने देखा था कि भाई ये लोग साथ में क्या मानते हैं कि जो चेतना है हर आदमी की वो मनुष्य के शरीर पर निर्भर करती है, और क्योंकि हर मनुष्य का शरीर अलग-अलग है तो उसकी चेतना भी अलग-अलग है, तो इसलिए जो साहित्य करने की क्षमता है ना तो वो जन्म से आपके अंदर आई है, है ना, ना ही वो आपका टैलेंट है, बल्कि जैसी आपकी चेतना उसके हिसाब से निर्भर हुई है, क्योंकि सबका शरीर अलग-अलग है तो इसलिए चेतना सब में अलग-अलग है, तो किसी में साहित्य करने की चेतना ज़्यादा है। इस तरह की बात ये कहते हैं, नॉट सो इम्पोर्टेंट। उसके बाद देखिए ये एक चीज़ देख सकते हैं कि जो रचनाकार है वो समाज से स्वतंत्र नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उसके जो साहित्यिक दायित्व हैं, जो रचना करने को लेके उसके दायित्व हैं, उससे भी ज़्यादा बड़ा उसके सामाजिक और मानवीय दायित्व हैं, और उन दायित्वों के तहत आवश्यक है कि वो जो शोषित लोग हैं उनको वर्ग दिल, न्याय दिलाने में एक महत्वपूर्ण कार्य अदा करे, ठीक है। फिर साहित्य का कार्य क्या है? रस की उत्पत्ति नहीं करना है, आनंद के लिए साहित्य नहीं रचा जाता, बल्कि वैसे तनाव की सृष्टि करो जिससे क्रांति की चेतना जो है सर्वसुलभ हो जाए, ठीक है। तो इस तरह की बात। अब देखिए, ये हमने पढ़ लिया कि जो साहित्य है, है ना, वो किस तरह की विशेषताएं धारण करता है प्रगतिवाद के अंदर। अब हम देखते हैं प्रगतिवादी और चेतना। तो ये मैंने आपको एक्चुअली प्रगतिवाद और जो चेतना है ये पूरा मार्क्सवाद जब मैंने आपको बताया था उसके अंदर पढ़ा दिया है, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है ना, तो इसको आप एक बार पढ़ लेंगे तो ये आसान हो जाएगा, ठीक है। इसमें बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है मुक्तिबोध की कविता अंधेरे से कि पूंजी से जुड़ा हृदय बदल नहीं सकता, छल नहीं सकता जन को मुक्ति के मन को। तो पहली लाइन देखिए, पूंजी से जुड़ा हृदय बदल नहीं सकता। तो मार्क्सवाद भी यही कहता है ना कि हृदय परिवर्तन एक झूठी बात है। जब तक आप प्रोडक्शन पे, उत्पादन के साधनों पे मजदूरों का मालिकाना हक नहीं दोगे तब तक ये शोषण वाली जो व्यवस्था है ये नहीं बदलेगी। तो जब तक पूंजी से आप जुड़े रहोगे तब तक आप मजदूरों के हित के बारे में सोच नहीं सकते। तो वही वाली बात है जो मैंने आपको पढ़ा दी है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है, इसको ज़रूर याद रखिएगा, ये आप पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा। अब सिर्फ दो टॉपिक बचे हैं पढ़ने के लिए, एक तो संवेदना या भाव पक्ष क्या है प्रगतिवाद का और दूसरा शिल्प पक्ष क्या है। बहुत आसान है, मार्क्सवाद में विश्वास करते हैं, समझ चुके हैं, कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए। जैसे लाल क्रांति की लड़ने वाली मजदूर सेना आग, उनको उनके स्त्री पुरुषों को मेरा लाल सलाम। क्यों ये साम्यवाद के आदर्श में पूरा विश्वास रखते हैं और ये मानते हैं कि भाई एक ऐसी व्यवस्था आएगी जहाँ पे कोई शोषित शोषित नहीं होगा। और जो सोवियत संघ में क्रांति हुई थी उस क्रांति को ये लोग बड़े सम्मान के भाव से देखते हैं, तो उसके लिए लिखते भी हैं। फिर एक और चीज़ समझ लीजिए कि ये लोग समाजवादी यथार्थवाद में जो है विश्वास रखते हैं। तो देखिए, ये लोग कहते हैं कि जो आदर्शवाद है या अध्यात्मवाद है वो एक्चुअली कुछ नहीं है, सच्चाई जो है वो यथार्थ में है और यथार्थ भी कैसा, समाजवादी, ठीक है। और आप इसके अनुसार क्या है कि मानव के यथार्थ को निर्धारित कौन करता है, जो सबसे ताकतवर शक्ति है वो है उत्पादन या अर्थव्यवस्था। मार्क्स क्या कहता था, मार्क्स ने ये कहा भी है कि जो सारा चिंतन है, सारी संस्कृति है, वो पेट भरने के बाद ही अस्तित्व में आती है और यही भाव जो है इन कवियों की कविताओं में भी देखने को मिलता है। ठीक है, स्वामी विवेकानंद ने क्या कहा था कि भूखे पेट भजन नहीं होता है। आपके देश में जब तक कई करोड़ लोग एक वक्त की रोटी के लिए भी तरसते रहेंगे तो आप पे लानत है कि अगर आप उनको धर्म की शिक्षा दे रहे हैं। पहले अभी उनके लिए एक समय का भोजन ही ईश्वर के समान है, तो पहले आप उनका पेट भरिए तब जाके उनको ईश्वर की शिक्षा दीजिए। तो यही बात मार्क्स भी समझाता है कि जब तक अर्थव्यवस्था, जब तक उत्पादन के साधनों पे मजदूरों का हक नहीं होगा, जब तक प्रॉफिट में मजदूरों का भी शेयर नहीं होगा, तब तक ये शोषणकारी व्यवस्था नहीं बदलेगी, है ना। और ये हमारे समाज का क्या है, यथार्थ है। तो ये लोग अध्यात्म को, इन सारी चीज़ों को निषेध करते हैं और समाजवादी यथार्थवाद को मानते हैं और उसी का आधार लेके जो है कविताएं भी रचते हैं। ठीक है, जैसे क्या कहते हैं, दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, चमक उठी घर भर की आंखें कई दिनों के बाद। बहुत दिन के बाद खाना आया है घर में और उसके बाद खुशी से आंखें जो हैं चमक उठी हैं। ठीक है, फिर देखिए पूंजीवादी व्यवस्था से घृणा करते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, अब तक हम यही तो पढ़ते आ रहे हैं। तू है मरण, तू है रिक्त, तू है व्यर्थ, तेरा ध्वंस केवल एक तेरा अर्थ, ऐसा मुक्तिबोध लिखते हैं। फिर शोषितों के प्रति सहानुभूति है, आस्था है, बिल्कुल ठीक बात है। केदारनाथ अग्रवाल ने बहुत अच्छी लाइनें लिखी हैं। मैंने उसको जब जब देखा लोहा देखा, लोहा जैसे तपते देखा, गलते देखा, ढलते देखा, मैंने उसको गोली जैसे चलते देखा। जनरली मैं ये वाली जो लाइनें अपने फादर को डेडिकेट करती हूँ, क्योंकि मैंने उनको जब जब देखा लोहा देखा। हम लोगों के पापा लोग बहुत मेहनत करते हैं, तो हम सभी के पापा को ये लाइन डेडिकेटेड है। फिर क्या लिखते हैं, ओ मजदूर ओ मजदूर, तू सब चीज़ों का कर्ता, तू ही सब चीज़ों से दूर, है ना। तूने ही पूरा का पूरा प्रोडक्शन किया है और तुझे ही जो है दो टाइम का अच्छे से खाना खा सके, अपने बच्चे को पढ़ा सके, उतनी भी सैलरी नहीं मिलती है, है ना। ऑडी बना रहा है, स्मार्टफोन बना रहा है और पूरा जितने भी आपके पैकेज्ड फूड हैं, जितना भी बर्गर पिज्जा है, वो सब का जो बनाने वाला काम है ना, अब तो काफ़ी सारा ऑटोमेशन आ गया है, है ना, काफ़ी सारे रोबोट्स के जरिए आपकी प्रोडक्शन होने लगी है, लेकिन स्टिल जो सबसे नीचे लेवल पे खड़ा जो आदमी है, जो ये सारा एक तरीके से प्रोडक्शन में अपनी पूरी मेहनत दे के काम कर रहा है, वो तो अपना जीवन एक मानव की तरह जी पाए इतनी भी उसकी स्थिति नहीं होती है। अभी कोविड के टाइम में जिस तरह का मजदूरों का हाल हुआ है, आप लोगों ने देखा ही है। चलिए फिर नेक्स्ट है कि सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन ये लोग चाहते हैं। तो ये जो कवि हैं ये क्या है, क्रांतिकारी परिवर्तन चाहता है, क्योंकि ये जानता है कि हृदय परिवर्तन से कुछ नहीं होगा, जो भी बात होगी वो वर्ग संघर्ष के माध्यम से होगी और ये जो परिवर्तन होगा आमूल चूल होगा, ये व्यवस्था में परिवर्तन नहीं, व्यवस्था का ही परिवर्तन हो जाएगा। तो क्या कहते हैं दिनकर, सदियों की ठंडी बुझी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, दो रहा समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो के जनता आती है, है ना। फिर देखिए उसके बाद ये लोग ये कहते हैं कि ऐसी बात नहीं है कि वर्ग संघर्ष या पूंजीवाद, इन दो के बीच का भी कोई रास्ता है कि आपको भाई पूंजीवाद का समर्थन तो हम नहीं करते, लेकिन हमें ये क्रांति व्रांति वाला आइडिया भी ठीक नहीं लगता। तो ये लोग कहते हैं अगर आप तटस्थ रहेंगे तो भी आप उतने ही पापी हैं जितने के पूंजीवादी हैं। तो दो लाइनें हैं, दिनकर की ही हैं, ये मुझे बहुत अच्छी लगती है कि तटस्थता की चादर ओढ़ने वाला भी अंततः इतिहास में अपराधी ही माना जाएगा। अगर आपने इस क्रांति में अपना पार्ट अदा नहीं किया तो जब हिस्ट्री आपका इवैल्यूएशन करेगी ना, तो आप भी एक अपराधी के रूप में ही लिखे जाएंगे। क्या कहते हैं, समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उनका भी अपराध, है ना। यानी कि जो तटस्थ है समय उनका भी अपराध लिखेगा। फिर राष्ट्रीय चेतना कैसी है इन लोगों की, तो देखिए प्रगतिवादी कविता राष्ट्रीय चेतना से तो युक्त है, लेकिन इनकी राष्ट्रीयता का अर्थ छायावादियों की तरह सांस्कृतिक नहीं है, है ना। ये लोग राष्ट्र के गौरवमय अतीत पे कोई ऐसा गर्व नहीं करते, ना ही इनको दर्शन के प्रति भावुक होना पसंद है कि अरे अरे जगत गुरु था भारत, है ना। बल्कि ये लोग राष्ट्र में जो वंचित नागरिक हैं उनको लेके राष्ट्र क्या कर रहा है इसके आधार पे राष्ट्रीयता तय करते हैं। तो नागार्जुन क्या लिखते हैं, जहाँ ना भरता पेट देश वह कैसा भी हो महानरक है, कागज की आजादी मिलती ले लो दो दो आने में। ये दो लाइनें हैं, दोनों आप ध्यान रखिएगा। फिर राजनीतिक चेतना, तो जनरली जो अन्य कवि हैं, खासकर छायावादी कवि जो कि राजनीति से दूर भागते थे, तो जो प्रगतिवादी कवि हैं वो राजनीति से दूर नहीं भागते, बल्कि यथार्थ की पहचान के एक माध्यम के रूप में राजनीति को देखते हैं, साथ में यथार्थ को बदलने की एक शक्ति के रूप में ये राजनीति को देखते हैं। ये लोग उदारवादी लोकतंत्र का अंधा समर्थन करने के बजाय उसके अंदर की जो आंतरिक विसंगतियां हैं उसका चित्रण करते हैं और बताते हैं कि भाई लोकतंत्र भी किस प्रकार से जो शोषक वर्ग है उसी के हितों की सुरक्षा कर रहा है। क्या लिखते हैं, खादी ने मलमल से चुपचाप साठगांठ कर डाली है, बिड़ला टाटा डालमिया की तीसों दिनों दिवाली है। उसके बाद एक और लाइन ये लिखते हैं कि लूटपाट के काले धन की करती है रखवाली, पता नहीं दिल्ली की देवी गोरी है या काली। इंदिरा गांधी के टाइम पे लिखा था इन्होंने ये लाइन। कभी कविता पूरी पढ़िएगा, बहुत शानदार कविता लिखी है। और एकदम एक और कविता आप इनकी पढ़िएगा जिसमें इन्होंने इंदिरा गांधी का बाकायदा नाम लेके लिखा है, इंदू जी इंदू जी, है ना। तो बहुत अच्छी कविता है, आप पढ़िएगा कभी। फिर इसके बाद एक और लाइन मुझे बड़ी मज़ेदार लगती है, लोटे हैं दिल्ली से कल टिकट मार के, खिले हैं दांत जो दाने अनार के, आए दिन बाहर के। शानदार। चलिए उसके बाद ग्राम्य प्रकृति। तो जो प्रगतिवादी कवि हैं उनकी जो प्रकृति की दृष्टि है वो सैलानी नहीं है, ऐसे पहाड़ सुंदर फूल झरने वो नहीं, बल्कि ये प्रकृति को किसानों की आंखों से देखते हैं, है ना। इनके यहाँ जो प्रकृति है वो जन का एक तरीके से जो दृष्टिकोण है उसको सामने लेके आती है, क्योंकि अभिजात्य वर्ग का जो है प्रतिनिधित्व नहीं करती इनकी कविता, बल्कि जन की बात सामने रखती है, है ना। तो यहाँ पे क्या है, गुलाब का जो सौंदर्य है उसका स्थान चने के सौंदर्य ने ले लिया है। क्यों? क्योंकि एक किसान को गुलाब से ज़्यादा अच्छा लगता है अपने खेत में उगा हुआ चना। क्या लिखते हैं, एक बीते के बराबर यह हरा टिगना चना, बांधे मुरेठा शीश पर छोटे गुलाबी फूल का सजकर है खड़ा। ठीक है, फिर जो प्रकृति का मानवीकरण है वो प्रगतिवादियों ने भी किया है, लेकिन वो मानवीकरण आम आदमी की निगाह से है। ये अपने आसपास की प्रकृति को देखते हैं और उसी के बारे में लिखते हैं, और ये वैसा लिखते हैं जैसी प्रकृति को छायावादी कवियों ने क्या कहा है, भदेश कहा है। ठीक है, जैसे नागार्जुन की ये कविता जो आपके सिलेबस में भी है, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी बीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। बड़ी अच्छी कविता मुझे ये लगती है। चलिए उसके बाद देखिए कि छायावाद में जो प्रकृति कवि को अपनी गोद में आश्रय देती थी, वही प्रकृति प्रगतिवाद में आके क्रांति का संदेश देती है, है ना। जहाँ पे कवि बोलता था कि संध्या सुंदरी उतरी कैसी परी सी धीरे धीरे, या फिर ले चल मुझे मेरे नाविक भुला भुलावा देकर धीरे धीरे, वो प्रकृति अब यहाँ पे आके कैसी हो गई है, तेज धार का कर्मठ पानी चट्टानों के ऊपर चढ़कर मार रहा है, घूसे कसकर तोड़ रहा है तट चट्टानी, यानी कि क्रांति का संदेश दे रही है। ठीक है, उसके बाद देखिए प्रेम वर्णन। तो यहाँ पे देखिए प्रेम एक ऐसा विषय है जो साहित्य का सबसे महत्वपूर्ण एक पक्ष रहा है, तो प्रगतिवाद भी इससे अछूता नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो प्रेम है वो साहचर्य से, सहजीवन से उत्पन्न होता है। प्रेम के लिए इन कवियों को प्रकृति की गोद में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि वो तो श्रम करते समय भी महसूस किया जा सकता है। जैसे एक किसान और उसकी पत्नी खेत में पानी दे रहे हैं, मेड़ लगा रहे हैं, चावल का जो है एक तरीके से अपनी फसल उगा रहे हैं, वहीं पे जो है उनका गृहस्थिक प्रेम, उसका वर्णन इन कवियों ने किया है। या फिर एक बड़ी अच्छी कविता आती है कि कंडक्टर है, ड्राइवर है बस का, और बस का ड्राइवर है तो क्या हुआ, एक बेटी का बाप भी तो है, है ना। उसने क्या किया हुआ है, गुलाबी चूड़ियां हैं उनको अपने ट्रक पे लगाया हुआ है, है ना, उनको शायद खरीद के ले जा रहा है या फिर अपनी बेटी की याद के रूप में उसने लगाया हुआ है। तो उसको लेके बड़ी अच्छी कविता नागार्जुन ने लिखी है कि बस का कंडक्टर है तो क्या, एक बेटी का बाप भी तो है, वो छोटी गुलाबी चूड़ियाँ जो स्टीयरिंग के ऊपर या समथिंग कुछ लाइनें हैं, बड़ी अच्छी कविता है। तो प्रेम इनके यहाँ पे कैसा है, गृहस्थिक प्रेम है और साधारण जीवन का सहज अंग है, कोई विशेष परिस्थिति की मांग नहीं करता, है ना। ना वो प्रेम आपको समाज से काटता है, बल्कि व्यक्ति को और ज़्यादा सामाजिक ही बनाता है। जैसे एक दो लाइनें आती हैं, अच्छा, वो लाइनें यहाँ पे शायद कट हो गई हैं, आप देख लीजिएगा, आपके उसमें दी होगी कि दो सहज प्राणी मिलकर कर रहे हैं काम, समथिंग कुछ इस तरीके से करके है। एक पेज मिसिंग है आई थिंक। अच्छा, आप एक सेकंड मुझे टाइम, थोड़ा सा टाइम दीजिए। हाँ, मिसिंग नहीं है एक्चुअली, वो एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से है कि मिलकर वे दोनों प्राणी दे रहे खेत में पानी, है ना। और एक लाइन ये है कि मुझे जगत जीवन का प्रेमी बना रहा है प्रेम तुम्हारा, यानी कि मुझे जगत का, जीवन का प्रेमी बना रहा है, इस समाज में रहने के लिए मुझे इस लायक बना रहा है, इस तरह का कुछ भाव है कविता का, ठीक है। तो ये हो गया। तो ये तो था कि किस तरह की संवेदना, किस तरह के भाव को लेके कवियों ने प्रगतिवादी कविता लिखी है या प्रगतिवादी कविता में क्या आपको देखने को मिलता है। अब आती बात आती है शिल्प की। तो हमने पहले ही पढ़ा था कि प्रगतिवादी आंदोलन मूलतः कथ्य का आंदोलन था, शिल्प का नहीं। इन लोगों का कहना यह है कि अपनी बात को कहने के लिए जिस तरह के शिल्प की ज़रूरत हो वैसा आप प्रयोग कर लो। इसीलिए ये लोग कहते हैं कि जो शिल्प है वो कथ्य का उपोत्पाद होता है, है ना। अब देखिए इनकी जो कविता है, क्योंकि वो समाज के दायित्व बोध से युक्त है, तो शिल्प की चमक धमक से लदी हुई नहीं है, बल्कि कैसी कविता है जो आम आदमी को बोधगम्य हो, जो उसको समझ में आती हो, है ना। तो इसीलिए मुक्तिबोध ने तो लिखा भी है, चंद्र है सविता है, पोस्टर ही कविता है, है ना। हम लोग वो जो विरोध के पोस्टर्स लेके चलते हैं ना, तो वो जो नारे वगैरह, कुछ इसी सेंस में कि अपनी बात जो आप सामने रखते हैं ना, तो वो वही कविता है। अब देखिए काव्य रूप कैसा है, सिंपल सी बात है, प्रबंधात्मक काव्य तो नहीं होगा, तो वो उसका अभाव है, क्योंकि कविता क्या है, संघर्ष की कविता है और उसमें प्रबंध जैसा अनुशासन हो उसकी ना आवश्यकता है, ना ही इतना समय है। छोटी छोटी कविताएं लिखी गई हैं आम आदमी तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए। भाषा कैसी है, क्योंकि आम आदमी के लिए कविता है, आम आदमी के पढ़ने के लिए कविता है, आम आदमी के बारे में कविता है, तो उसकी भाषा कैसी है, सहज भाषा है, है ना, साधारण जीवन की भाषा है, ठीक है। छायावाद ने जो जीवन की भाषा होती है और जो काव्य की भाषा होती है उसके बीच में जो गैप पैदा कर दिया था कि आप आम बोलचाल में एक हिंदुस्तानी भाषा दूसरी तरह की प्रयोग कर रहे हो, छायावादी कवि एक अलग ही भाषा जो है, स्वर्णिल, है ना, अरुणिल, कुछ इस तरह के नए नए शब्द वो लोग निकाल के लाए थे। वो जो अंतर पैदा कर दिया था उस अंतराल को ख़त्म कर दिया प्रगतिवाद ने, क्योंकि कैसी लाइनें यूज़ कर रहे हैं कि कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास, तो इस तरह की लैंग्वेज है ना, आम बोलचाल में आप ऐसी भाषा प्रयोग करते हैं, तो उसको इन्होंने जो है ख़त्म कर दिया। मुक्तिबोध एक एक्सेप्शन है, क्योंकि वो फैंटेसी शिल्प को लेके चलते हैं तो उनकी भाषा थोड़ी ध्रुव हो जाती है, उनको छोड़ दें तो बाकी सारे प्रगतिवादी जो कवि हैं उनकी जो भाषा है वो सहज है।
लोक धुनों पे विशेष बल दिया है, है ना, क्योंकि ये इनकी जो कविता है वो संघर्ष की जिस चेतना का प्रसार करना चाहती है उसकी अभिव्यक्ति लोक धुनों से ही संभव है। कविता ऐसी लोक धुन पे बन जाए कि गांव-गांव में उसको गाया जा सके, नुक्कड़ नाटक उस पे खेले जा सके, है ना, इस तरह की। कहीं कहीं उसमें लय है और जो तुक के नियम है उनसे भी मुक्त दिखाई पड़ती है। बिंब, तो बिंब जो है प्राय कहाँ से लिए गए होंगे? सिंपल सी बात है, सामान्य जीवन से, है ना, और साधारण अनुभव जो होते हैं वहाँ से उठाएं, जैसे गीत गा गाकर घर लौटते मजदूर, पसीने से भीगा हुआ किसान, इस तरह के बिंब। जैसे धूप चमकती है चांदी की साड़ी पहने, मायके में आई बेटी की तरह मगन है। उसके बाद प्रतीक, तो देखिए प्रतीक, प्रतीकों का प्रयोग ये लोग जन, जनरली नहीं करते हैं, क्योंकि प्रतीक के जरिए अपनी बात को ढककर छिपकर कहा जाता है, जबकि ये लोग अपनी बात को साफ-साफ कहने के पक्ष हैं, क्रांति का एकदम स्वतंत्र नाद फूंक देते हैं, है ना। तो प्रतीकों से इनको मोह नहीं है, क्योंकि अपनी बात को छिपाना इनको नहीं है, बल्कि साफ-साफ कहना है। लेकिन फिर भी कहीं-कहीं पे जहाँ पे क्रांति की बात ये लोग कर रहे हैं उसको बेहद खुले शब्दों में ना कह के वर्ग संघर्ष को इन्होंने थोड़ा सा प्रतीकों के माध्यम से कह दिया है। जैसे वही तेज धार का कर्मठ पानी चट्टानों के ऊपर चढ़कर मार रहा है, घुसे कसकर तोड़ रहा है टट चट्टानी, ठीक है, इस तरह की चीजें। फिर व्यंग, तो व्यंग क्षमता का तो बहुत प्रभावशील जो है एक तरीके से इन्होंने प्रयोग किया है। क्यों? क्योंकि समाज के जो स्वार्थवादी तत्व हैं उनको सहन ये कभी नहीं कर पाते और उन पे चोट करने के लिए उन पूंजीपतियों पे या उनका जो सपोर्ट करने वाला सिस्टम है उस सिस्टम पे कटाक्ष करने के लिए ये लोग क्या है व्यंग का प्रयोग करते हैं। व्यंग भी एकदम तीखा कि तिलमिलाहट पैदा हो जाए, दस हजार दस लाख मरे पर झंडा ऊंचा रहे हमारा, इस तरह की बात जो है नागार्जुन कहते हैं। नागार्जुन की कविताएं बड़ी शानदार हैं, जन कवि एकदम सच्चे अर्थों में है ये। तो ये था आपका प्रगतिवाद जो कि ख़त्म हो गया। उम्मीद है कि मैं आपको समझाने में सफल रही होंगी। थोड़ा लेक्चर लंबा हो गया है क्योंकि हमने पूरा टॉपिक एक ही वीडियो के अंदर कवर किया है और पिछले लेक्चर में जो पढ़ाया था उसको फिर से रिपीट किया है यहाँ पे। और जब भी आप नोट्स पढ़ें, पहले मार्क्सवाद जो कि सबसे एंड में दिया है उसको पढ़ें, देन उसके बाद आप जो है कंटिन्यू शुरुआत से पढ़ सकते हैं। एग्जाम्पल्स ध्यान रखिएगा क्योंकि उन्हीं के जरिए अपनी बात आप रखेंगे। बाकी थ्योरी बहुत आसान है, नहीं भी पढ़ेंगे वीडियो सुन लेंगे आपको याद रह जाएगा, बस सिर्फ एग्जाम्पल्स आपको याद करने पड़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो हम जो है प्रयोगवाद पे लेके आएंगे और एक एक वीडियो में कोशिश करेंगे टॉपिक ख़त्म करें, थोड़ा जल्दी सिलेबस कवर होगा अपन लोगों का। एंड आप लोगों ने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह पढ़ाई करते रहिए। Thank you, thank you very much.